नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, चींटियों को हिंदू धर्म के प्राचीन पुराणों में बहुत ही अधिक महत्व दिया गया है। अन्य साधारण कीटक बहुत कम समय में ही मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, किंतु चींटियां 30 वर्ष तक जीवित रह सकती है। चींटियों के अंदर अद्भुत शक्ति होती है, वे अपने वजन से 10 गुना अधिक वजन उठा सकती है। दोस्तों, चींटियां अपने आसपास के वातावरण में मौजूद हर प्रकार की ऊर्जा को महसूस कर सकती है। इसी कारण से ये किसी भी स्थान पर जाने से पहले उस स्थान पर मौजूद ऊर्जा के बारे में पता करती है। आपने देखा होगा कि चींटियां समूह में काम करती है। चींटियों से हम यह बात सीख सकते हैं, एक साथ मिलकर काम करने से बड़े से बड़े कार्य को सिद्ध किया जा सकता है। चींटियों में पहाड़ को भी खोदने की क्षमता होती है, इसीलिए चींटियों को कोई साधारण जीव समझना नहीं चाहिए। चींटियों के अंदर ऐसी बहुत सी विशेषताएं होती है जो मनुष्य के पास नहीं होती है। शास्त्रों में चींटियों को अत्यंत शुभ माना जाता है। चींटियों का संबंध एक तरफ भगवान विष्णु से है तो दूसरी ओर काली चींटियों का संबंध शनि देव से भी है। चींटियां मां लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय होती है। शास्त्रों के अनुसार अगर घर में चींटियां निकलती है तो ये आपके जीवन में होने वाली किसी शुभ या अशुभ घटना का संकेत देती है, जिसे हमें कभी नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। चींटियों का घर में निकलना हम साधारण सी बात समझकर कई बार उसे दुर्लक्ष्य कर देते हैं, लेकिन आपको बता दें कि चींटियां भविष्य के बारे में बहुत महत्वपूर्ण संकेत देती हैं। चींटियां वातावरण में होने वाले सूक्ष्म बदलाव को महसूस करती है, क्योंकि ईश्वर ने उन्हें उसी तरह से बनाया है। चींटियां आने वाली विपत्तियों के बारे में पहले ही जान लेती है, अथवा जिस स्थान पर देवी देवताओं का आगमन होने वाला होता है या फिर कोई शुभ घटना घटने वाली होती है तो यह बात चींटियां पहले ही जान लेती है। वास्तुशास्त्र में भी चींटियों को महत्व दिया गया है। अगर लगातार घर में चींटियां निकलती है तो इसका अर्थ है कि आपके जीवन में कुछ अलग होने वाला है। लाल अथवा काले रंग की चींटियों का घर पर निकलना भी अलग-अलग संकेत देता है। चींटियां घर में घूमना एक अलौकिक घटना है, इसे सामान्य घटना समझकर दुर्लक्ष्य नहीं करना चाहिए। चींटियां दीवार पर ऊपर जा रही है अथवा नीचे जा रही है, चींटियां पानी पी रही है अथवा भोजन इकट्ठा कर रही है। इन सभी घटनाओं से विशेष संकेत मिलते हैं। ज्योतिष शास्त्र में भी चींटियों को महत्वपूर्ण स्थान है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चींटियों से धन की प्राप्ति तथा धन के खर्च से जुड़े कई प्रकार के संकेत मिलते हैं। इसी के साथ ही ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि चींटियों से जुड़े कुछ उपाय किए जाएं तो मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं।
और उस व्यक्ति को सुख समृद्धि तथा ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। सबसे महत्वपूर्ण बात दोस्तों जान ले कि हमें चींटियों को कभी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। कुछ लोग चींटियों को पैर से रौंद देते हैं अथवा चीजों से कुचल देते हैं, लेकिन ऐसा करना बहुत ही अशुभ माना गया है। चींटियों को नुकसान पहुंचाकर हम अपने भाग्य को भी नष्ट कर डालते हैं। इसीलिए आप चींटियों से जुड़ी यह महत्वपूर्ण जानकारी और संकेत अवश्य जान ले। और ऐसे वह कौन से उपाय है जिन्हें करने से हमें धन की प्राप्ति होती है। तो आइए दोस्तों जान लेते हैं चींटियों से जुड़े कौन से महत्वपूर्ण संकेत हमें मिलते हैं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूलें। सबसे पहली बात है काली चींटियों का घर पर आना। ज्योतिष शास्त्र में काली चींटियों का घर पर आना बहुत ही शुभ संकेत माना गया है। अगर आपके घर में काले रंग की चींटियां वास करती है तो यह आपके परिवार के लोगों के व्यवहार को भी दर्शाता है। आपके घर में ऐसे लोग रहते हैं जो परोपकार करने वाले और सभी पर दया करने वाले हैं। काली चींटियों का घर पर निकलना यह दर्शाता है कि आपके घर में सुख ऐश्वर्य आने वाला है। अगर चावल के डिब्बे से अथवा बर्तन से काली चींटियां निकलती हुई दिखाई दे तो यह शुभ संकेत है। आपके घर में भगवान विष्णु निवास कर रहे हैं। अगर काली चींटियां आपके घर में एक गोल घेरा बनाकर घूम रही है तो समझ लेना चाहिए कि आपके घर में मां लक्ष्मी का आगमन हो चुका है। आपके घर की आर्थिक स्थिति में काफी सुधार होगा। आपको कहीं से बहुत अधिक धन की प्राप्ति हो सकती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार काली चींटियों को अन्न खिलाना बहुत शुभ होता है। अगर आपके घर में सोने की चीजों के पास से काली चींटियां निकलती है तो यह धन प्राप्ति का संकेत है। आपके संचित धन में वृद्धि होगी। अगर आपके घर में छत से चींटियां निकलती है तो आपको धन संपत्ति तथा भौतिक वस्तुओं की प्राप्ति होगी। घर में अगर चींटियां दीवार पर ऊपर जाती हुई दिखाई दे तो आप विकास और प्रगति करेंगे। और यदि चींटियां नीचे की तरफ जाती हुई दिखाई देती है तो आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। अगर काली चींटियां उत्तर दिशा की तरफ से आती हुई दिखाई देती है तो शुभ संकेत समझना चाहिए। इससे धन में वृद्धि होती है। यदि चींटियां दक्षिण दिशा की तरफ जाती हुई दिखाई दे तो इसे अशुभ संकेत समझना चाहिए। यदि पूर्व दिशा से चींटियां आती हुई दिखाई देती है तो आपके जीवन में सकारात्मकता बढ़ने का संकेत है। यदि पश्चिम दिशा से चींटियां आती हुई दिखाई दे तो आपकी यात्रा का योग बन सकता है।
दूसरी बात है लाल चींटियों से जुड़े संकेत। शास्त्रों में लाल रंग की चींटियों को शुभ माना नहीं जाता है, ये अशुभ संकेत देती है। यदि लाल चींटियां आपके घर में निकलती है तो आपका धन अकारण ही खर्च हो सकता है। अगर बहुत सारी लाल चींटियां जमीन पर चलती हुई दिखाई देती है तो ये घर में वाद विवाद होने का संकेत समझना चाहिए। तो दोस्तों, इस प्रकार से चींटियों के घर पर आने से विविध प्रकार के संकेत मिलते हैं। उम्मीद है यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय श्री कृष्ण और जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। आप सभी का धन्यवाद।